अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब भीजिए न्यूस टाइम्स 24 को और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको मिल सके वीडियोज और न्यूस अपडेट सबसे पहले राम मंदिर पर सुप्रीम कोट के अतिहासिक फैसले के बाद राजनीतिक और समाजिक प्रतिक र्याव का दोर भी शुरू हुआ सत्ता पक्ष जहां इसे देश पर के समाजिक ताने बाने की जीत मान कर चल रहा है तो वहीं विपक्ष दबी जुबान में फैसले का समर्थन करता हुआ दिख रहा है तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिने फैसला रास नहीं आ रहा है जिन में से एक हैं अजदुदीन ओवेसी ओवेसी ने प्रेस कॉन्फरेंस में फैसले के प्रती अपनी नाराज की साफ तोर पर जाहिर की लेकिन असलियत में यह किन लोगों के लिए आस्था का प्रतीक है और कैसे राम जन्म भूमी वर्षों से आस्था का केंद्र बनी रही और हिंदुस्तान की एकता सद्भावना और ताने बाने को लेकर राश्टे समसिवक संग क्या सोचता है और ऐसे लोग जो नफरत फैलाने के राजनिती करते हैं उनके लिए संग प्रमुक ने क्या आदेश्थिया एक बार सुनिए श्री राम जन्म भूमी के संबन्द में माननिय सर्वोच नियायले द्वारा इस देश की जनभावना आस्था एवं श्रद्धा को नियाये देने वाले निर्णे का राश्ट्रिया स्वयम सेवक संग स्वागत करता है दशकों तक चली लंबी न्यायिक प्रक्रिया के बाद यह विधि सम्मत अंतिम निर्णे हुआ है इस लंबी प्रक्रिया में श्री राम जन्म भूमी से संबन्दिश सभी पहलूँ का बारीकी से विचार हुआ है सभी पक्षों के द्वारा अपने अपने दुष्टक्यों से रखे हुए तरकों का मुल्यांकन हुआ धायर्य पूर्वक इस दिर्गा मन्धन को चला कर सत्य व न्याय को उजागर करने वाले सभी न्याय मुर्थी तथा सभी पक्षों के अधिवक्ताओं का हम शतशाह धन्यवाद तथा अभिनन्दन करते हैं इस लंबे प्रयास में अनेक प्रकार से योगदान करने वाले सभी सहयोग्यों वो बलिजानियों का हम कृतद्यता पुर्वक स्मरण करते हैं निर्णे स्विकार करने की मनस्तिती भाईचारा बनाये रखते हुए पूर्ण सुव्यवस्था बनाये रखने के लिए सरकारी स्तर पर वो समाच के स्तर पर भी हुए सभी लोगों के प्रयास का भी हम स्वागत और अभिनन्दन करते हैं अच्चन्त सयम पूर्वक नियाय की प्रतिक्षा करने वाली भारती ये जनता भी अभिनन्दन की पात्र है इस निर्णे को जय पराजे की दुरुष्टी से बिलकुल नहीं देखना चाहिए सत्यव नियाय के मन्थन से प्राप्त निश्कर्श को भारत वर्ष के संपूर्ण समाज की एकाप मता वबंधुता के परिपोशन करने वाले निर्णे के रूप में देखना वो उपियों में लाना चाहिए संपूर्ण देशवासियों से अनुरूद है कि विधी और सम्विधान की मर्यादा में रहकर सयमित और सात्विक रीती से अपने आनंदों को व्यक्त करें इस विवाद के समापन की दिशा में सरवच्च न्यायले के निर्णे के अनुरूप परस्पर विवाद को समाप्त करने वाली पहल सरकार की और से शिग्णता पुर्वक होगी ऐसा हमें विश्वास है अतीत की सभी बातों को भुला कर हम सभी श्री राम जन्म भूमी पर भव्य मंदिर के निर्माण में साथ मिल जुलकर अपने कर्तवियों का निर्वाह करें